दोस्तों, जैसा कि सीबीएसई के प्यारे प्यारे क्लास टेंथ वाले बच्चों का 21 March को मैथ्स का लास्ट पेपर है क्लास टेंथ का। सो प्यारे बच्चों, ये पेपर अच्छा जाना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बच्चों का यूजुअली अक्सर ये कंप्लेन आता है मैथ्स के अंदर भी कि सर हमने तो बहुत अच्छा पेपर दिया था, पता नहीं जब रिजल्ट आया तो मेरे एक्सपेक्टेशन से टेन मार्क्स कम कैसे आ गए, फिफ्टीन मार्क्स कम कैसे आ गए। रीज़न क्या रहता है कि जो भी टीचर आपकी कॉपी को चेक करते हैं उनको आपका नेम, आपका स्कूल का नेम, आप अच्छे हैं खराब है वो कुछ नहीं पता होता है, बस उनके पास कॉपी रहता है एंड उस, उनको एक Marking Scheme दिया जा दिया जाता है जिसमें expected answer as well as कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिया जाता है एंड इसी को बेस बनाते हुए कॉपी चेकर को आपकी कॉपी को चेक करना पड़ता है, एवेल्यूटर को आपकी कॉपी को चेक करना होता है। तो वो सारा इंस्ट्रक्शन मैं आपको एग्जाम स्टार्ट होने से पहले ही बता देता हूं मैथ्स का, क्योंकि ये, ये सारा मिस्टेक्स आप लोग एग्जाम में कमिट ना कर सके। सो वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव है, पूरे यूट्यूब में कहीं पर भी ऐसा वीडियो नहीं मिलेगा। सो हमारे एफर्ट के लिए एक सब्सक्राइब एंड एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। एंड आप साफ साफ देख सकते हैं कि ये स्ट्रिक्टली कॉन्फिडेंशियल होता है, बट बट फिर भी मैं फेयर पर्पस के लिए आपको शो कर रहा हूं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो सबसे पहले प्यारे बच्चों मैं आपको बता दूं कि टोटल तीन स्टेप में आपका कॉपी चेक होता है, बट जो पहला स्टेप होता है वही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है एंड 10 से 12 दिन के अंदर पहले स्टेप में सारे कॉपी को चेक किया जाना है। तो जो मेन मेन पॉइंट है बस मैं आपको वही बताऊंगा, अदरवाइज वीडियो काफी लेंदी हो जाएगा। तो सबसे पहला पॉइंट कि प्यारे बच्चों सीबीएसई ये बोलता है कि सपोज कोई भी क्वेश्चन में पार्ट है, मतलब क्या हो गया कि सपोज कीजिए कि कोई भी क्वेश्चन, जैसे आपका कॉपी कुछ इस तरीके से रहेगा, right side margin left side margin मान लीजिए। तो प्यारे बच्चों क्या होगा, यहाँ लेफ्ट साइड मार्जिन में सपोज आपने क्वेश्चन नंबर सिक्स लिखा, इसमें टोटल तीन पार्ट है, ए बी और सी, और ये आपका two two and one marks का है। तो पहले वाले में सपोज आपको टू में टू मिला तो टीचर आज चेक करेगा एंड राइट साइड में आपको टू देगा। बी वाले को चेक किया, इसमें भी अगर आपको टू में टू आया तो टू में टू मिला। सी में अगर आपका जीरो पॉइंट फाइव आया तो इसको टीचर जीरो पॉइंट फाइव लिखेगा। यानी ये, ये चारों को, ये तीनों को टोटलिंग करके ये क्वेश्चन के बगल में लिखेगा कि आपका कितना मार्क्स आया है एंड उसको सर्कल किया जाता है। यानी कि राइट साइड में मार्जिन छोड़िएगा, स्पेस छोड़िएगा, तो क्योंकि स्टेप मार्किंग राइट साइड में होता है एंड टोटलिंग करके लेफ्ट साइड में लिखा जाता है। ये बात को दिमाग में रखिएगा। सेवेंथ वाला पॉइंट मैंने डिफरेंट सब्जेक्ट्स के लिए भी आपको बता रखा है कि अगर कोई क्वेश्चन में इंटरनल चॉइस रहेगा, यानी कि ऊपर वाला अटेम्प्ट कीजिए या फिर नीचे वाला अटेम्प्ट कीजिए, तो दोनों में जो बेस्ट मार्क्स रहेगा उसी को आपके फाइनल मार्क्स कैलकुलेशन में काउंट किया जाएगा।
मतलब क्या हो गया कि क्वेश्चन नंबर सेवन में अगर आपका दो पार्ट है, या फिर ऊपर वाला अटेम्प्ट कीजिए या फिर नीचे वाला अटेम्प्ट कीजिए। ऊपर में अगर आपको फाइव में थ्री मिला, नीचे में फाइव में फाइव मिला, तो नीचे वाला मार्क्स आपके फाइनल मार्क्स कैलकुलेशन में काउंट किया जाएगा। ओके, वेरी गुड। अब देखिए नेक्स्ट ये बोल रहा है कि अगर कोई बच्चे का 80 मार्क्स आ रहा है या फिर फुल मार्क्स कोई बच्चा डिजर्व कर रहा है, कोई आंसर फुल मार्क्स डिजर्व कर रहा है, तो बच्चे को फुल मार्क्स दिया जाए, मार्क्स जबरदस्ती का कट नहीं करना है। और एक दिन में एक टीचर को 8 आवर्स दिया जाता है एंड अराउंड 20 से 25 सब्जेक्ट्स का चेक किया जाता है। बात क्लियर है, यानी सीबीएसई सफिशिएंट टाइम भी देता है एंड मनी भी टीचर को दिया जाता है। अब सीधा मैं काम की बातें करता हूं प्यारे बच्चों, तो काम की बातें क्या है? काम की बातें ये है कि सबसे पहले ध्यान रखिएगा कि जो आपका एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री यानी कि हाइट एंड डिस्टेंस वाले चैप्टर से जो भी आपका क्वेश्चन आएगा उसमें आप देख रहे हैं कि जो आपका आंसर है प्यारे बच्चों उसके ओनली 0.5 मार्क रखा गया है, यानी कि स्टेप्स मैटर्स अ लॉट, तो स्टेप्स को दिमाग में रखिएगा। लाइक क्वेश्चन में दिया हुआ था कि भाई यूज कीजिए root three is equal to one point seven three, तो आपको वही यूज करना है, ये चीज आपको पता होना चाहिए। क्लियर है? वेरी गुड। नेक्स्ट प्यारे बच्चों, जो मैं आपको दिखाना चाहता हूं काम की बातें, बस मैं आपको वही दिखाऊंगा, ठीक है। ओके सर जी, तो देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है, उसके बाद देखिए ये सब तो चलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। अब देखिए जो आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन वाला चैप्टर है वहां पर क्या होता है, आपसे क्वेश्चन पूछ दिया जाता है कि find the speed of the train. तो जो भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन को आप लोग सॉल्व कीजिएगा तो इसमें आपका दो चीज आ जाता है, एक आपका पॉजिटिव आ जाता है, एक नेगेटिव आ जाता है। तो नेगेटिव वाले को रिजेक्ट जरूर कीजिएगा और लिख दीजिएगा कि सीन्स आ, क्या लिखिएगा, देखिए एक आपका 50 आया, एक माइनस फोर्टी आया, तो ये आपका क्या बता रहा है कि जो 50 वाला है कि ये आपका स्पीड ऑफ ट्रेन है, ये नॉर्मल नॉर्मल सी बात है। बट माइनस फोर्टी को, या फिर आप ये, ये लिख सकते हैं कि माइनस फोर्टी हम रिजेक्ट कर रहे हैं क्योंकि नेगेटिव नहीं हो सकता, या फिर आप ये भी लिख सकते हैं कि भाई स्पीड है ना, तो स्पीड तो माइनस हो सकता है, तो आप लिख सकते हैं कि भाई जो स्लोअर ट्रेन है उसका स्पीड 40 किलोमीटर पर आवर है। तो ये चीज को दिमाग में रखिएगा। नेक्स्ट कि यहाँ पर दिमाग में रखिएगा कि ये वाला जो फिगर देख रहे हैं कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से, ये बनाइएगा तो आपको वन मार्क्स मिलेगा, यानी हर एक स्टेप का मार्किंग होता है। ये चीज आपको मुझे अच्छे से बताना था, आई होप कि आप समझ पा रहे होंगे। अब नेक्स्ट प्यारे बच्चों, मुझे नेक्स्ट आपको बताना है जो हमारा स्टेटिस्टिक्स वाला चैप्टर होता है वहां से आप लोग टेबल जरूर बनाइएगा। जैसे कि इस वाले क्वेश्चन में आपको बोला था मीडियन दिया हुआ था, आपको एक्स वाई वैल्यू निकालना था, तो उस केस में आप लोग मीडियन टेबल जरूर बनाइएगा एंड उसमें बताइएगा कि मीडियन क्लास कौन सा है, उसको आप लोग क्या कीजिएगा बॉक्स में पे कीजिएगा। आप देख रहे हैं इसका टू मार्क्स सीबीएसई आपको दे रहा है, तो ये इंपॉर्टेंट है, बच्चे इग्नोर करते बट आपको नहीं करना है।
उसके बाद फॉर्मूला लिखने के मार्क्स दिए जाते हैं, तो फॉर्मूला करेक्ट जरूर लिखिएगा। ओके, वेरी गुड। नेक्स्ट प्यारे बच्चों, मैंने आपको बताया कि हाइट एंड डिस्टेंस वाले क्वेश्चन में फिगर बनाएगा, क्योंकि देखिए साफ साफ लिखा हुआ है कि फिगर बनाने का वन मार्क्स दिया जा रहा है, यानी फिगर, रफ फिगर ड्रॉ करना एक नेसेसरी हो जाता है। ये चीज आपको दिमाग में रखना है। सीबीएसई में मैथ्स के अंदर स्टेप मार्किंग होता है, तो अगर आपको नहीं भी आ रहा तो भी फॉर्मूला, गिवन, टू प्रूफ वगैरह जरूर लिखिएगा, ये सब के मार्क्स दिए जाते हैं। तो दोस्तों यही था हमारा मैथ्स का Marking Scheme. अगर आपको कुछ पॉइंट समझ में आया, इंपॉर्टेंट लगा, देन Subscribe जरूर कीजिएगा, वीडियो को Like कीजिएगा, ये वीडियो को Share भी कीजिएगा ताकि आ दोस्तों को भी हेल्प मिल सके, क्योंकि शेयरिंग इज केयरिंग, सेल्फिश हमें नहीं बनना है। ओके, वेरी गुड। तो दोस्तों यही था हमारा आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को Like कर दीजिए, कुछ डाउट देन कमेंट करके पूछ लीजिएगा।